अगला चैप्टर नंबर तीसरा है क्षेत्रीय राज्य पंजाब एवं मैसूर। रणजीत सिंह का जन्म 13 नवंबर 1780 ईस्वी को सुकरचकिया मिसल के मुखिया महासिंह के घर में हुआ था। महाराजा रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच 25 अप्रैल 1809 को अमृतसर की संधि हुई थी। तो अमृतसर की जो संधि रही वह 25 अप्रैल 1809 को महाराजा रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच संधि हुई थी। उसने 1818 ईस्वी में मुल्तान, 1819 ईस्वी में कश्मीर और 1834 ईस्वी में पेशावर को जीत लिया। सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में अफगानिस्तान के शासक जमान शाह ने पंजाब पर आक्रमण किया था। वापस जाते समय उसकी तोपें चिनाब नदी में गिर गईं। रणजीत सिंह ने उन्हें निकलवाकर वापस भिजवा दिया। उस सेवा के बदले जमान शाह ने उसे लाहौर पर अधिकार करने की अनुमति दे दी। वर्ष 1799 में रणजीत सिंह ने तत्काल लाहौर पर अधिकार कर लिया तथा उसने अपनी राजधानी बनाया। जमान शाह ने उन्हें राजा की उपाधि दी और लाहौर का अपना सूबेदार मान लिया। तो राजा रणजीत सिंह, तो राजा की जो उपाधि वो किसके द्वारा? जमान शाह ने दिया था और लाहौर का जो अपना सूबेदार मान लिया। उसने 1805 ईस्वी में अमृतसर को भी भंगी मिसल से छीन लिया। तत्पश्चात पंजाब की राजनैतिक राजधानी लाहौर और धार्मिक राजधानी अमृतसर दोनों ही उसके अधीन आ गई। रणजीत सिंह एक योग्य शासक था। उन्होंने कहा था, ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों को एक निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंख की रोशनी ले ली। अफगान अमीर शाह शुजा ने रणजीत सिंह को कोहिनूर हीरा प्रदान किया था। तो अफगान अमीर शाह शुजा ने रणजीत सिंह को कोहिनूर हीरा प्रदान किया था। अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में रणजीत सिंह की मृत्यु के बाद उनका पुत्र खड़ग सिंह सिंहासन पर बैठा। इसे अफीम खाने की आदत थी। किसको? खड़ग सिंह को। इसके शासनकाल के दौरान शीघ्र ही दरबार में दो विरोधी दलों संधा वालिया सरदार चैत सिंह, अतर सिंह, लहना सिंह तथा उनके भतीजे अजीत सिंह और डोगरा बंधुओं ध्यान सिंह, गुलाब सिंह और सुचेत सिंह की प्रतिद्वंद्विता के कारण पंजाब में अराजकता फैल गई।
चिलियावाला का जो युद्ध है वह तेरह जनवरी अठारह सौ उनचास ईस्वी को लड़ा गया था। इस युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व लॉर्ड गफ ने किया तथा सिख सेना शेर सिंह के नेतृत्व में लड़ी गई। तो चिलियावाला का युद्ध कब हुआ? तेरह जनवरी अठारह सौ उनचास को। तो अंग्रेजी सेना का नेतृत्व लॉर्ड गफ ने किया था और सिख सेना जो है वो शेर सिंह के नेतृत्व में लड़ी गई थी। यह युद्ध अनिर्णीत समाप्त हुआ, यानी इसमें जो है अनिर्णायक युद्ध रहा, इसमें किसी की विजय नहीं हुई। इस युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड डलहौजी, क्योंकि अठारह सौ उनचास की बात हो रही है। तो चिलियावाला का युद्ध अनिर्णायक युद्ध रहा है तेरह जनवरी अठारह सौ उनचास को। अंग्रेजी सेना का नेतृत्व लॉर्ड गफ और सिख सेना शेर सिंह के नेतृत्व में, और that time governor general जो भारत का था वो लॉर्ड डलहौजी था। महाराजा दलीप सिंह सिख सम, सिख साम्राज्य के अंतिम शासक थे। तो सिख साम्राज्य के अंतिम शासक कौन थे? महाराजा दलीप सिंह। उन्होंने अठारह सौ तिरालीस से अठारह सौ उनचास तक शासन किया था। दलीप सिंह ने सिख धर्म छोड़कर ईसाई धर्म को अपनाया था। तो दलीप सिंह जो है वो सिख धर्म को छोड़कर ईसाई धर्म अपनाने वाले थे। इन्होंने रूस की यात्रा भी की थी। इनका निधन अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में पेरिस फ्रांस में हो गया था। इनकी अंत्येष्टि इंग्लैंड में हुई थी। अठारह सौ उनचास ईस्वी में द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध की समाप्ति पर अंग्रेजों द्वारा पंजाब का विलय कर लिया गया तथा दलीप सिंह को पेंशन देकर बाद में ब्रिटेन भेज दिया गया। पंजाब के ब्रिटिश साम्राज्य में विलय के बाद डलहौजी ने अठारह सौ उनचास ईस्वी में पंजाब प्रशासन करने के लिए तीन लोगों की एक परिषद का गठन किया था, जिसमें सर हेनरी लॉरेंस को अध्यक्ष बनाया, सर जॉन जो लॉरेंस रहे और चार्ल्स ग्रेनविले मानसेले को सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था। तो पंजाब का जो है ब्रिटिश साम्राज्य में विलय अठारह सौ उनचास में होता है और लॉर्ड डलहौजी के द्वारा पंजाब प्रशासन करने के लिए तीन लोगों की एक परिषद का गठन किया जाता है, जिसमें कि अध्यक्ष हेनरी लॉरेंस और जो सदस्य हैं वो जॉन लॉरेंस और दूसरे रहे चार्ल्स ग्रेनविले मानसेले, इनको सदस्य के रूप में नियुक्त किया जाता है।
प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। तो सड़सठ से उनहत्तर तक जो है ये आंग्ल मैसूर प्रथम युद्ध रहा है। इस युद्ध में हैदर अली जो है वो विजयी हुआ था। इस युद्ध के दौरान अंग्रेज गवर्नर वेरेलस्ट, तो आ, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान अंग्रेज गवर्नर कौन था? वेरेलेस्ट था। युद्ध जो है वो चार अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर को मद्रास की संधि द्वारा समाप्त हुआ था। तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर तक रहा और युद्ध की जो समाप्ति है वह मद्रास की संधि चार अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर होने के कारण जो है ये समाप्त हुआ। और उस समय अंग्रेज गवर्नर कौन था? तो वेरलेस्ट था। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध होता है सत्रह सौ अस्सी और चौरासी के मध्य, और इस दौरान हैदर अली ने निज़ाम तथा मराठों के साथ मिलकर अंग्रेज़ों के विरुद्ध एक मोर्चा बनाया था। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी से चौरासी। तो हैदर अली ने जो है निज़ाम प्लस मराठा के साथ मिलकर अंग्रेज़ों के विरुद्ध एक मोर्चा बनाया। जुलाई सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में हैदर अली ने कर्नाटक पर आक्रमण कर दिया तथा कर्नल वेली के अधीन अंग्रेजी सेना को हराकर अर्काट पर अधिकार कर लिया। तो दूसरा जो आंग्ल मैसूर युद्ध रहा है ये हैदर अली जो है निजाम प्लस मराठा के साथ युद्ध लड़े और फिर जो है जुलाई सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में हैदर अली ने कर्नाटक पर जो है आक्रमण कर लिया और आक्रमण करके जो है कर्नल वेली के अधीन जो अंग्रेजी सेना रही है उसको हराकर आर्काट पर अधिकार कर लिया। इसी दौरान टीपू ने हेक्टर मुनरो की सेना को पोल्लीलुर नामक स्थान पर हरा दिया था। तो द्वितीय जो आंग्ल मैसूर युद्ध है अट्ठासी से चौरासी रहा है। हैदर अली जो है निजाम प्लस मराठों के साथ मिलकर जो है ये इस युद्ध का नेतृत्व कर रहे थे और अंग्रेजी सेना के विरुद्ध कर्नाटक पर जो आक्रमण किया और कर्नल बेली के जो अधीन जो अंग्रेजी सेना लड़ रही थी उसको हरा दिया और अर्काट पर अधिकार कर लिया। इसी के दौरान टीपू सुल्तान ने तो टीपू ने भी जो हेक्टर मिनरो की सेना को हराकर पोलीपुर नामक स्थान पर हरा दिया था हेक्टर मुनरो को। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में हैदर अली का सामना अंग्रेज जनरल आयरकूट से हुआ था। अर्काट पर अधिकार कर लिया। फिर आगे सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में क्या होता है कि हैदर अली का सामना अंग्रेज जनरल आयरकूट से होता है, जिसने पोर्टो नोवा, पोलीपुर तथा सोलिंग जिसने पोर्टो नोवा, पोलीपुर, पोलीलुर तथा सोलिंगुर में हैदर अली को परास्त किया था। किसने? अंग्रेज जो जनरल रहा आयरकूट। और दिसंबर सत्रह सौ बयासी ईस्वी में हैदर अली की मृत्यु के बाद टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष जारी रखा तथा अंततः मंगलौर की संधि करनी पड़ी सत्रह सौ चौरासी में, और इस तरह जो दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध रहा वह समाप्त होता। तो पहला जो आंग्ल मैसूर रहा वो मद्रास की संधि से और दूसरा जो है वो मंगलौर की संधि से द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध समापन होता है। और दूसरे आंग्ल मैसूर युद्ध में जो है वो हैदर अली की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद आते हैं टीपू सुल्तान, जो अंग्रेज़ों के विरुद्ध लड़ते हैं, लेकिन जो है अंततः इनको मंगलौर की संधि से इस युद्ध का समापन करना पड़ता है। टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टनम को अपनी राजधानी बनाया एवं यहाँ जैकोबिन क्लब की स्थापना की और उसका सदस्य बना। साथ ही उसने अपनी राजधानी में फ्रांस और मैसूर की मैत्री का प्रतीक स्वतंत्रता का वृक्ष रोपा। टीपू सुल्तान ने अपने समकालीन विदेशी राज्यों से मैत्री संबंध बनाने तथा अंग्रेज़ों के विरुद्ध उनकी सहायता प्राप्त करने के लिए ईरान, कुस्तुनतुनिया, जिसका आधुनिक नाम इस्तांबुल है, अफगानिस्तान और फ्रांस की आदि को दूतमंडल भेजे और आधुनिक रीति पर दूतावासों की स्थापना की। अगला तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध है जो कि सत्रह सौ नब्बे और बानबे के दौरान हुआ था। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध का अवसान श्रीरंगपट्टनम की संधि जो कि मार्च सत्रह सौ बानवे द्वारा समाप्त हुआ तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध। इस संधि में अंग्रेजों की ओर से कार्नवालिस तथा मैसूर से टीपू सुल्तान शामिल थे। टीपू सुल्तान चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे के दौरान अंग्रेजों से लड़ते हुए मारे गए थे। इसके कुल के सदस्यों को वेल्लोर में कैद कर दिया गया। इस युद्ध के समय अंग्रेजी सेना को वेलेजली और स्टुअर्ट ने अपना नेतृत्व प्रदान किया था। मैसूर को जीतने की खुशी में आयरलैंड के लॉर्ड समाज ने वेलेजली को मार्क्विस की उपाधि प्रदान की थी। युद्ध के बाद अंग्रेजों ने मैसूर की गद्दी पर पुनः अडियार वंश के एक बालक कृष्णराज को बिठा दिया तथा कनारा, कोयम्बटूर और श्रीरंगपट्टनम को अपने राज्य में मिला लिया। बेगम समरू। बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण मेरठ के निकट सरधना में कराया था। तो मेरठ के निकट जो सरधना है, इसमें जो चर्च का निर्माण जो कि अति प्रसिद्ध है, इसका निर्माण किसने कराया? बेगम समरू ने। बेगम समरू के पति एक यूरोपीय वाल्टर रेनहार्ट सांब्रे थे, जिन्होंने कई रियासतों को सैन्य सेवाएं प्रदान की थी। सांब्रे को बंगाल के नवाब नजब खां ने सहारनपुर के रोहेला सरदार जाब्ता खां को हराने में प्रमुख भूमिका के कारण सरधना की जागीर प्रदान की थी। अपने पति की मृत्यु के बाद बेगम समरू सरधना की शासिका बनी थी।
और इसी के साथ रिवीजन नोट पूरा का पूरा कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं प्रश्न कोश की ओर। पहला प्रश्न है कि रणजीत सिंह के राज्य में सम्मिलित कौन था? दिल्ली सम्मिलित रहा, काबुल, मकराना, श्रीनगर। तो रणजीत सिंह राज्य में सम्मिलित क्या था? राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, श्रीनगर। रणजीत सिंह का जन्म 13 नवंबर 1780 को चुकरशकिया मिसल की मुखिया महाराजा सिंह महासिंह के घर हुआ था। महाराजा रणजीत सिंह और अंग्रेज़ों के बीच 25 अप्रैल 1809 को अमृतसर की संधि हुई। संधि का तात्कालिक प्रभाव ये हुआ कि रणजीत सिंह का सतलज पार के सिख राजाओं के ऊपर प्रभुत्व जमाने का स्वप्न टूट गया। परंतु दूसरी ओर जैसा कनिंघम ने कहा है कि रणजीत सिंह को पश्चिम दिशा में प्रसार करने की खुली छूट मिल गई। उसने 1818 में मुल्तान, 1819 में कश्मीर और 1834 में पेशावर को जीत लिया। इस प्रकार प्रश्नगत विकल्पों में श्रीनगर यानी कश्मीर का रणजीत सिंह के राज्य में सम्मिलित था। अगला प्रश्न है कि रणजीत सिंह का संबंध किस मिसल से था? तो अभी व्याख्या में देखिए हो, सुकर चकिया, ऑप्शन डी। अगला है कि रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे? Option A Sukerchakia, option A right answer बनेगा। अगला प्रश्न, महाराजा रणजीत सिंह के राज्य की राजधानी क्या थी? राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, लाहौर। सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में अफगानिस्तान के शासक जमान शाह ने पंजाब पर आक्रमण किया। वापस जाते समय उसकी जो तोपें हैं वो चिनाब नदी में गिर गई थीं। रणजीत सिंह ने जो तोप गिनी थी उनकी, उनको निकलवा कर चिनाब नदी से जो है वो वापस भिजवा दिया और इस कारण जो है उस सेवा के बदले जमान शाह ने उसे लाहौर पर अधिकार करने की अनुमति दे दी। सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में रणजीत सिंह ने तत्काल लाहौर पर अधिकार कर लिया तथा उसने अपनी राजधानी लाहौर को बना लिया। अगला प्रश्न, राजा रणजीत सिंह ने यूपी पीसीएस प्रीलिम्स 2021 राजा रणजीत सिंह ने किस स्थान पर अदालत ए आला की स्थापना की थी? अदालत ए आला की स्थापना, राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन बी, लाहौर।
राणा रणजीत सिंह। राजा रणजीत सिंह की न्याय व्यवस्था कठोर थी। राज्य की सर्वोच्च अदालत का नाम अदालत ए आला था और यह अदालत लाहौर में स्थित थी। रणजीत सिंह स्वयं उसकी प्रधान न्यायाधीश थे। रणजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा जो प्राप्त किया था वह किससे प्राप्त किया था? राइट आंसर बनेगा शाह शुजा से, ऑप्शन ए। पंजाब अहमद शाह अब्दाली की साम्राज्य का भाग था, परंतु सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में उसकी मृत्यु के पश्चात मुल्तान, कश्मीर इत्यादि को छोटे छोटे भागों को छोड़कर शेष पर सिख मिसलों का अधिकार हो गया। उधर अफगानों के आंतरिक झगड़ों के कारण रणजीत सिंह को अपनी स्थिति दृढ़ करने का अवसर मिल गया। अठारह सौ ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली का पौत्र शाह शुजा शाह शुजा काबुल की गद्दी पर बैठता है, परंतु उसके भाई शाह महमूद ने शक्तिशाली बरकजई सरदारों फतेह खां और दोस्त मोहम्मद की सहायता से उसे अठारह सौ नौ ईस्वी में विस्थापित कर दिया तथा स्वयं कश्मीर और पेशावर पर अधिकार कर लिया। इस अवसर पर शाह शुजा ने काबुल का जो राज्य है प्राप्त करने के लिए रणजीत सिंह से सहायता मांगी और उन्हें कोहिनूर हीरा भेंट किया। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने कहा था कि ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों को एक निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंख की रोशनी ले ली। यह कहा था महाराजा रणजीत सिंह ने, ऑप्शन ए। रणजीत सिंह का जन्म तेरह नवंबर सत्रह सौ अस्सी को सुकरचकिया मिसल की मुखिया महासिंह के घर हुआ था। वह बारह वर्ष के ही थे, उनके पिता का स्वर्गवास हो गया। सत्रह सौ बानवे से सत्रह सौ सत्तानवे ईस्वी तक एक प्रतिशासन परिषद, जिसमें इनकी माता, सास और दीवान लखपत राय थे, इन्होंने शासन कार्य चलाया था। सत्रह सौ सत्तानबे ईस्वी में उन्होंने समस्त कार्यभार स्वयं संभाल लिया। रणजीत सिंह ने लाहौर पर सत्रह सौ निन्यानबे ईस्वी में, अमृतसर पर अठारह सौ पाँच ईस्वी में तथा फरीदकोट, मालेर कोटला और अम्बाला पर अठारह सौ आठ ईस्वी में विजय प्राप्त की थी। रणजीत सिंह एक योग्य शासक था। उन्होंने कहा था, ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों को एक निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंख की रोशनी ले ली। अगला प्रश्न है कि महाराजा रणजीत सिंह के उत्तराधिकारी कौन थे? तो रणजीत सिंह की मृत्यु के बाद उत्तराधिकारी बनता है खड़ग सिंह, ऑप्शन बी। अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में रणजीत सिंह की मृत्यु के बाद उनका पुत्र खड़ग सिंह सिंहासन पर बैठा।
अगला प्रश्न है कि सिख राज्य का अंतिम जो राजा था वह कौन था? तो वह था दलीप सिंह। ऑप्शन यहाँ डी राइट आंसर है। महाराजा दलीप सिंह सिख साम्राज्य के अंतिम शासक थे। उन्होंने अठारह से अठारह सौ उनचास ईस्वी तक शासन किया था। अगला प्रश्न दस है कि पंजाब के पूर्व महाराजा दलीप सिंह के विषय में निम्नलिखित में से कौन एक कथन सत्य है? पहला कथन है कि 23 अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे को उनका निधन पेरिस फ्रांस में हुआ था। बात बिल्कुल सत्य है। दूसरा है कि नासिक में उनकी अंत्येष्टि हुई, तो नासिक में उनकी अंत्येष्टि नहीं, उनकी अंत्येष्टि जो है वो इंग्लैंड में हुई थी, इसलिए दूसरा कथन हो गया गलत। उन्होंने कभी भी सिख धर्म नहीं छोड़ा था। सिख धर्म छोड़कर इन्होंने ईसाई धर्म अपना लिया था। वह कभी भी रूस नहीं गए थे। रिवीजन नोट में पढ़े हो आपकी रूस की यात्रा भी की थी। तो यहाँ पर पूछा है कौन सा सत्य होगा, तो बी सी डी सब गलत है, ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब है। पंजाब के पूर्व महाराजा दलीप सिंह का निधन 22 या कुछ स्रोतों से 23 अक्टूबर अठारह सौ तिरानबे को पेरिस फ्रांस में हो गया था। दलीप सिंह सिख धर्म छोड़कर ईसाई धर्म को अपनाए थे, रूस की यात्रा भी की थी और अंतिम जो इनकी जो अंत्येष्टि है वह इंग्लैंड में हुई थी। अगला प्रश्न है कि सिख साम्राज्य का जो अंतिम शासक था वह कौन था? तो सिख साम्राज्य का अंतिम शासक दलीप सिंह, ऑप्शन ए। पंजाब के सिख साम्राज्य के अंतिम शासक दलीप सिंह थे। अठारह सौ उनचास ईस्वी में द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध की समाप्ति पर अंग्रेजों द्वारा पंजाब का विलय कर लिया गया तथा दलीप सिंह को पेंशन देकर बाद में ब्रिटेन भेज दिया गया। अगला प्रश्न है कि पंजाब की विलय के पश्चात पंजाब पर शासन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन तीन परिषद का सदस्य नहीं था? तो पंजाब का विलय जब किया गया था तो उस समय गवर्नर जनरल तो भारत का था, वो कौन था? तो वो था लॉर्ड डलहौजी। तो डलहौजी ने जो है पंजाब पर शासन करने के लिए एक परिषद का गठन किया था, जिसमें कि जो सर हेनरी लॉरेंस रहे हैं उनको जो है अध्यक्ष के रूप में लिया था। अध्यक्ष दो और सदस्य थे, John Lawrence, John Lawrence plus Charles Grenville Mansell. तो इसमें तो एच एम इलियट रहे नहीं हैं, तो ये ऑप्शन हो गया, ऑप्शन ए राइट आंसर बन जाएगा। ऑप्शन बी और सी भी देख लेते हैं।
तो जॉन लॉरेंस भी रहे हैं, लेकिन इनमें जो रॉबर्ट मॉन्टगोमरी ये भी नहीं थे, तो ए और डी दोनों आंसर होगा। तो पंजाब के ब्रिटिश साम्राज्य में विलय के बाद लॉर्ड डलहौजी ने अट्ठारह सौ उनचास ईस्वी में पंजाब पर शासन करने के लिए तीन लोगों की एक परिषद का गठन किया, जिनमें एक अध्यक्ष रहे हेनरी लॉरेंस और जॉन लॉरेंस सदस्य थे और साथ ही चार्ल्स ग्रेनविल मानसेल यह सदस्य रहे। एच एम इलियट तथा रॉबर्ट मॉन्टगोमरी इस परिषद से संबंधित नहीं थे। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ छियासठ से उनहत्तर तक जो रहा, इनमें विजयी कौन हुआ था? तो पहले में तो हैदर अली विजयी हो गए थे। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी राइट आंसर होगा। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ छियासठ सड़सठ से उनहत्तर, छियासठ उनहत्तर भी दिया तो सड़सठ उनहत्तर होना अंग्रेजों और हैदर अली के मध्य हुआ था। निजाम मराठे अंग्रेज हैदर के विरुद्ध एक त्रिगुट संधि में सम्मिलित हुए। हैदर ने अपनी कूटनीतिज्ञ सूझबूझ से इस त्रिगुट को भंग करने का प्रयास किया। उसने मराठों को धन देकर और निजाम को प्रदेश का प्रलोभन देकर अपनी ओर मिला लिया और फिर कर्नाटक पर आक्रमण किया। अंग्रेजों की प्रारंभिक सफलता के कारण निजाम पुनः अंग्रेजों की ओर चला गया। हैदर अली ने उत्साहपूर्वक लड़ते हुए सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी में मंगलौर पर अधिकार कर लिया और मार्च सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में उसकी सेनाएं मद्रास तक जा पहुंची। अंग्रेजों ने भी व्यवस्था में हैदर अली की शर्तों पर चार अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को मद्रास की संधि कर दी। अगला प्रश्न पीसीएस प्रीलिम्स दो हज़ार बीस का है कि निम्नलिखित में से कौन सत्रह सौ पचपन ईस्वी में डिंडीगुल मैसूर में एक आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना की थी? राइट आंसर बन जाएगा वह था हैदर अली। ऑप्शन बी सही जवाब होगा। सत्रह सौ बयालीस ईस्वी में वेंकट राय के नेतृत्व में मैसूर सेना ने डिंडीगुल पर विजय प्राप्त की। सत्रह सौ पचपन ईस्वी में मैसूर की महाराजा ने स्थिति को संभालते संभालने के लिए हैदर अली को डिंडीगुल भेजा और सत्रह सौ पचपन ईस्वी में हैदर अली ने डिंडीगुल पर कब्जा कर लिया और इस किले को एक सैन्य चौकी में बदल दिया। बाद में हैदर अली मैसूर का वास्तविक शासक बन गया और सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में उन्होंने पुरसीन मीर साहब को डिंडीगुल का गवर्नर नियुक्त किया। अगला प्रश्न है कि ब्रिटिश जनरल जिसने हैदर अली को पोर्टा नोवा के युद्ध में हराया था वो कौन था? तो वो था सर आयर कूट। ऑप्शन यहाँ बी राइट आंसर है। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में हैदर अली का सामना अंग्रेज जनरल आयरकूट से हुआ, जिसने पोर्टा नोवा के युद्ध में एक जुलाई सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में हैदर अली को परास्त किया। अगला है कि टीपू सुल्तान ने अपनी जो राजधानी है वह क्या बनाई थी?
तो टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई? राइट आंसर बन जाएगा श्रीरंगपट्टनम में। ऑप्शन ए सही जवाब। टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टनम को अपनी राजधानी बनाया एवं यहाँ जैकोबिन क्लब की स्थापना की और उसका सदस्य बना। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भारतीय शासकों में से कौन था जिसने विदेशों में आधुनिक पद्धति से दूतावास स्थापित किए थे? विदेशों में आधुनिक पद्धति से दूतावास स्थापित किए थे, वह कौन भारतीय शासक था? राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन डी टीपू सुल्तान। अगला प्रश्न है कि टीपू सुल्तान ने ब्रिटिश सेना को 1780 में हराया था, कहाँ हराया था? तो वह पोल्लीलुर में। ऑप्शन बी सही जवाब। हैदर अली एवं टीपू सुल्तान ने मराठों तथा निजाम के साथ एक समझौता कर लिया तथा फ्रांसीसी सहायता का वचन ले लिया तथा कर्नाटक पर जुलाई 1780 में आक्रमण करके अर्काट पर अधिकार कर लिया। तत्पश्चात टीपू ने हेक्टर मुनरो की सेना को पोल्लीलुर नामक स्थान पर हरा दिया। अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ की थी? सही जवाब बन जाएगा टीपू सुल्तान, ऑप्शन सी। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ नब्बे बानबे के दौरान, तो तृतीय जो आंग्ल मैसूर युद्ध रहा है इसका जो समापन रहा वो श्रीरंगपट्टनम की संधि मार्च सत्रह सौ बानबे के द्वारा हुआ। इस संधि में अंग्रेजों की ओर से कार्नवालिस तथा मैसूर से टीपू सुल्तान शामिल थे। इसके अनुसार टीपू को अपने राज्य का लगभग आधा भाग अंग्रेजों तथा उनके साथियों को देना पड़ा। साथ ही युद्ध के हरजाने के रूप में टीपू को तीन करोड़ रुपए अंग्रेजों को देना था। श्रीरंगपट्टनम की संधि में यह शामिल था कि जब तक टीपू तीन करोड़ रुपए नहीं देगा तब तक उसके दो पुत्र अंग्रेजों के कब्जे में रहेंगे। कार्नवालिस ने इसी संधि के बाद यह टिप्पणी की थी कि हमने अपने शत्रु को प्रभावशाली ढंग से पंगु बना दिया है तथा साथियों को भी शक्तिशाली नहीं बनने दिया। अगला प्रश्न है कि टीपू सुल्तान अंग्रेजों के साथ युद्ध में कब मारे गए? सही जवाब होगा वर्ष सत्रह सौ निन्यानवे में। टीपू सुल्तान चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे के दौरान अंग्रेजों से लड़ते हुए मारा गया। निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित है? पहला है प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर रहा है।
और इस युद्ध के दौरान अंग्रेज गवर्नर था वो वेरलस्ट था और युद्ध की जो समाप्ति वो मद्रास की संधि से हुई थी और इसमें हैदर अली जो है वो पराजित नहीं हुआ था, विजयी हुआ था, इसलिए यह गलत हो गया। द्वितीय आंग्लो मैसूर युद्ध होता है 1780 से चौरासी और हैदर अली ने अंग्रेज़ों को पराजित किया। तो इक्यासी में इनकी जो है मृत्यु हो जाती है और इनको एक जुलाई सत्रह सौ इक्यासी को जो है परास्त करने वाला जो था वो जनरल आयरकूट था, आयरकूट। तो ये पराजित खुद हुए थे, ना कि अंग्रेज़ों को, तो दूसरा गलत। तृतीय आंग्लो मैसूर युद्ध होता है 1790 से बानबे तक। तो तृतीय जो आंग्लो मैसूर युद्ध होता है उस समय अंग्रेज गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस था और अंग्रेज़ों के विरुद्ध सहायता के लिए टीपू सुल्तान ने तुर्की से सहायता प्राप्त करने का प्रयास किया था, जिसके लिए सत्रह सौ चौरासी पचासी में एक उसने दूत भी तुंतुनिया भेजा था। तो टीपू सुल्तान युद्ध जीता और अपना भूभाग अंग्रेज़ों को नहीं दिया। तो ये जो बात दी गई है, जो जीता था युद्ध तो पराजित हुआ था और श्रीरंगपट्टनम की जो संधि हुई थी उससे युद्ध का समापन हुआ था। तो तीसरा भी गलत हो गया। चौथा में टीपू सुल्तान जो है वो पराजित किया गया था और युद्ध के दौरान ही दिवंगत हो गया था। तो चौथी बात तो हो जाती है सही। ऑप्शन यहाँ पर डी ही सही जवाब बन जाएगा। यदि आप कुछ ना पढ़ें, चौथा ही पढ़ लें और हंड्रेड परसेंट हैं, तब भी आपकी बात बन जाती है, क्योंकि वो सही है तो बाकी सब गलते होंगे, क्योंकि एक ही सही सम्मिलित होगा। तो इस तरह कभी कभी एग्जाम में आपको कॉमन सेंस से भी काम करना पड़ता है। बढ़ते हैं आगे, व्याख्या देख लीजिए। प्रथम आंग्लो मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ उनहत्तर ईस्वी में हुआ। इस दौरान अंग्रेज गवर्नर वेरलेस्ट था। युद्ध चार अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर को मद्रास की संधि से समाप्त हुआ था। दूसरा आंग्लो मैसूर युद्ध अस्सी से चौरासी तक चला। इस दौरान अंग्रेज गवर्नर जनरल वारन हेस्टिंग था। इस युद्ध सत्रह सौ चौरासी ईस्वी की जो है मंगलौर की संधि से दूसरा आंग्लो मैसूर समाप्त हुआ। तृतीय आंग्लो मैसूर युद्ध होता है नब्बे से बानबे ईस्वी तक। इस दौरान अंग्रेज गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस था। अंग्रेजों के विरुद्ध सहायता के लिए टीपू सुल्तान ने तुर्की से सहायता प्राप्त करने का प्रयत्न किया। चौरासी पचासी में उसने एक दूत जो है कुंतुतुनिया भेजा और सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में टीपू ने एक दूत मंडल फ्रांस भी भेजा। यह युद्ध सत्रह सौ बानबे ईस्वी जो है श्रीरंगपट्टनम की संधि द्वारा समाप्त हुआ था। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध होता है सत्रह सौ निन्यानबे ईस्वी में। इस दौरान अंग्रेज गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेजली था। चार मई सत्रह सौ निन्यानबे को अंग्रेजी सेना ने श्रीरंगपट्टनम का दुर्ग जीत लिया और टीपू ने लड़ते लड़ते वीर गति पाई। टीपू के कुल के सदस्यों को वेल्लोर में कैद कर दिया गया।
अगला प्रश्न यहाँ पर कूट का मिलान करना है। यूपीपीसीएस प्रीलिम 2019 का प्रश्न है। इलाहाबाद की संधि, तो इलाहाबाद की संधि कब हुई? सत्रह सौ पैंसठ। मंगलौर की संधि होती है सत्रह सौ चौरासी। सालबाई की संधि सत्रह सौ बयासी है। मद्रास की संधि सत्रह सौ उनहत्तर, जो कि पहला आंग्ल मैसूर युद्ध की समापन होता मंगलौर की संधि। मिलान कर लो, ए का थ्री है, ए का फोर है, ठीक है, ए का फोर, बी का टू है, सी का वन है और डी का थ्री है। तो four two one three, four two one three, option यहाँ पर आपका सी रही जवाब होगा। इलाहाबाद की प्रथम संधि अंग्रेज और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के मध्य बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को हुई थी, जबकि इलाहाबाद की दूसरी संधि अंग्रेजों और अवध के नवाब शुजाउद्दौला के बीच जो है सोलह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को हुई। मंगलौर की संधि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी चौरासी के बाद अंग्रेजों और टीपू सुल्तान के मध्य सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुई थी। सालाबाई की संधि, तो सालबाई की संधि जो है प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के समापन के लिए रहा है। तो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध सत्रह सौ पचहत्तर से बयासी तक चला और प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के बाद महादजी सिंधिया की मध्यस्थता में अंग्रेजों और मराठों के बीच जो है सालबाई की संधि हुई थी सत्रह सौ बयासी में। मद्रास की संधि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर तक चला, तो इसके लिए उनहत्तर तक जब ये समाप्ति हुई तो उनहत्तर में जो है ये संधि हुई हैदर और अंग्रेजों के बीच मद्रास की संधि उनहत्तर में। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का जो निर्माण करवाया था वह कहाँ? तो यह मेरठ के निकट सरधना में। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब होगा। बेगम समरू सत्रह सौ पचास अठारह सौ छत्तीस। तो बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण मेरठ के निकट सरधना में कराया था। अगला प्रश्न है कि निम्न कथनों में से कौन सा एक कथन सही नहीं है, अर्थात गलत है। पहला कथन दिया है कि अली मर्दान खान ने बंगाल में राजस्व कृषि पद्धति की प्रारंभ की थी। बंगाल में राजस्व कृषि पद्धति का प्रारंभ अली मर्दान खान ने किया। तो यह कथन आपका हो जाता है क्या है? गलत। अली मर्दान खान नहीं, जबकि कौन था? मुर्शीद कुली खान था। मुर्शीद कुली खान, तो मुर्शीद कुली खान था, तो एक सही नहीं है, यानी पहला ही सही नहीं, बाकी सब सही होंगे। तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर बन जाएगा। महाराजा रणजीत सिंह ने लाहौर में तोपों के निर्माण के लिए आधुनिक ढलाई कारखाने स्थापित किए थे। आमेर में सवाई जयसिंह ने यूक्लिड के रेखा गणित के तत्वों का संस्कृत में अनुवाद किया था, अनुवाद कराया था। मैसूर में टीपू सुल्तान ने श्रृंगेरी मंदिर में देवी शारदा की मूर्ति के निर्माण के लिए धन दिया था। सभी बातें बिल्कुल सही है।
रणजीत सिंह ने तोपखाने पर अधिक बल दिया था। लाहौर तथा अमृतसर में तोपे, गोला और बारूद बनाने के कारखाने लगाए। आमेर की सवाई जयसिंह ने यूक्लिड के रेखा गणित के तत्वों का संस्कृत में अनुवाद कराया। सवाई जयसिंह ने जयपुर, दिल्ली, बनारस आदि नगरों में पांच वेधशालाएं बनवाई। टीपू सुल्तान ने श्रीरंगेरी श्रृंगेरी मंदिर में शारदा देवी की मूर्ति के निर्माण के लिए धन दिया था, जबकि बंगाल में राजस्व कृषि पद्धति का प्रारंभ का श्रेय किसको जाता है? मुर्शीद कुली खान को, न कि मर्दान खान को। तो बंगाल में राजस्व कृषि पद्धति का प्रारंभ मुर्शीद कुली खान ने कराया था। अगला प्रश्न नंबर है पच्चीस की निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है और बताना है कौन सा कथन सत्य होगा। पहला दिया है कि पानीपत के तृतीय युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने इब्राहिम लोदी को पराजित किया था। तो पानीपत की जो तीसरी लड़ाई होती है चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ ईस्वी को, और इसमें जो अहमद अहमद शाह अब्दाली है इसने हराया जरूर था तो इब्राहिम लोदी को नहीं, बल्कि सदाशिव भाऊ राव के जो नेतृत्व वाली मराठा सेना रही उसको बुरी तरह हराया था। पहला गलत। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध होता है और टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई, तो मृत्यु जो है वो चौथे में होती है, तीसरे में तो पराजित होते हैं लेकिन चौथे में जो है पराजित होकर हार जो उनकी मृत्यु भी होती है। दूसरा भी गलत। जब पहला और दूसरा जब गलत है तो आ ए और सी अपने आप चला गया, तीन बच रहा है, इसको भी देख लो कि प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला की पराजय के लिए मीर जाफर ने अंग्रेजों से मिलकर षड्यंत्र रचा था। तो प्लासी का युद्ध होता है तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को, इसमें मीर जाफर ने अंग्रेजों से मिलकर सिराजुद्दौला के विरुद्ध षड्यंत्र रचा था और यह बात बिल्कुल सत्य हो जाती है। तो इस तरह केवल और केवल तीन सही हो गया, यानी ऑप्शन आपका सी यानी बी राइट आंसर बन जाएगा। चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को पानीपत की तीसरी लड़ाई में अहमद शाह अब्दाली ने सदाशिव भाव सदाशिवराव भाऊ के नेतृत्व वाली मराठा सेना को बुरी तरह परास्त किया। जेएन सरकार के अनुसार महाराष्ट्र में संभवतः ही कोई परिवार ऐसा नहीं होगा जिसने कोई ना कोई संबंधी ना खोया हो, तथा कुछ परिवारों का तो सर्वनाश ही हो गया। सत्रह सौ नब्बे से बानबे में हुए तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान केवल पराजित हुआ था, उसकी मृत्यु नहीं हुई थी, चौथे में हुई थी। श्रीरंगपट्टनम की संधि से युद्ध विराम संपन्न हुआ था तीसरा आंग्ल मैसूर। टीपू की जो मृत्यु होती है सत्रह सौ निन्यानवे में चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध होता है, उसमें हुई थी। प्लासी का जो युद्ध है तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन, इसमें मीर जाफर ने अंग्रेजों से मिलकर सिराजुद्दौला के विरुद्ध षड्यंत्र रचा था। अन्य षड्यंत्रकारियों में साहूकार जगत सेठ साहूकार जगत सेठ राय दुर्लभ तथा अमीन चंद्र प्रमुख थे। अतः केवल तीसरा ही कथन क्या सत्य था। और इस तरह आपका चैप्टर नंबर तीसरा पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाता है।